नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
20 जुलाई से लागू होगा कंज्यूमर प्रोजेक्ट एक्ट। केंद्र सरकार देश भर में 20 जुलाई से उपभोक्ता संरक्षण कानून यानी कंज्यूमर प्रोजेक्ट एक्ट लागू करने जा रही है। इस कानून के लागू हो जाने के बाद देश में उपभोक्ताओं के अधिकार बढ़ जाएंगे। बता दें कि उन्नीस सौ छियासी में लागू कंज्यूमर एक्ट में संशोधन के बाद यह कानून लाया गया है। केंद्र सरकार द्वारा जारी इस एक्ट में उपभोक्ताओं को ज़्यादा अधिकार दिया गया है। एक्ट के मुताबिक उपभोक्ता किसी भी उपभोक्ता न्यायालयों में मामला दर्ज करा सकेंगे। इसके अलावा उपभोक्ता द्वारा शिकायत किए जाने के तुरंत बाद संबंधित की शिकायतों पर कार्रवाई शुरू हो जाएगी। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार पूरे राज्य में कुछ स्थानों को छोड़कर कहीं भी तेज बारिश नहीं हुई है। मौसम विभाग के द्वारा 23 जुलाई तक के लिए अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने 19, 22, 23 जुलाई को येलो अलर्ट और 20, 21 को ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। साथ ही साथ पूरे राज्य में पाँच दिन तक वज्रपात की संभावना जताई है। श्री कृष्ण जन्मोत्सव स्थगित। श्री कृष्ण जन्मोत्सव समिति की ओर से प्रत्येक वर्ष होने वाले दही हांडी प्रतियोगिता को लेकर शनिवार को समिति की एक बैठक हुई। बैठक में निर्णय लिया गया कि संक्रमण को देखते हुए इस बार दही हांडी प्रतियोगिता स्थगित किया जाता है। झारखंड में आज दो सौ पचहत्तर नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो बोकारो से नौ, चतरा सत्रह, देवघर अठारह, धनबाद चौदह, दुमका तीन, पूर्वी सिंहभूम बयालीस, गढ़वा पाँच, गिरिडीह तेईस, गोड्डा दो, गुमला नौ, हजारीबाग तीन, जामताड़ा दो, खूंटी एक, कोडरमा दो, palamu दो, लातेहार चौबीस, लोहरदगा दो, पाकुड़ तीन, रामगढ़ नौ, रांची इकसठ, साहेबगंज आठ, सरायकेला एक, सिमडेगा दो, पश्चिमी सिंहभूम से तीन है। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या पाँच हज़ार तीन सौ पचासी है, जबकि दो हज़ार छः सौ इक्यासी लोग स्वस्थ हुए और पचास की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या दस लाख सतहत्तर हज़ार आठ सौ चौंसठ है, जबकि छः लाख सतहत्तर हज़ार छः सौ तीस लोग स्वस्थ हुए और छब्बीस हज़ार आठ सौ अट्ठाईस की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस सैंतीस हज़ार चार सौ मिले हैं। झारखंड में दो मौत हुई है, जो अब तक कुल पचास लोगों की मौत हुई है। एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची चार सौ चौरासी, पूर्वी सिंहभूम चार सौ उनतीस, हजारीबाग एक सौ सतासी, धनबाद एक सौ सत्तर, चतरा एक सौ इक्यावन, गढ़वा एक सौ पैंतालीस, कोडरमा एक सौ छत्तीस, लातेहार एक सौ तैंतीस, गिरिडीह एक सौ ग्यारह, रामगढ़ एक सौ चार, पाकुड़ चौरासी, लोहरदगा सतहत्तर, बोकारो सत्तर, साहेबगंज छियासठ, पश्चिमी सिंहभूम छियासठ, देवघर इक्यावन, गुमला इक्यावन, सरायकेला इक्यावन, सिमडेगा अट्ठाईस, गोड्डा सत्ताईस, palamu बाईस, दुमका उन्नीस, जामताड़ा तेरह, खूंटी से ग्यारह मरीज हैं। झारखंड में भाजपा का षड्यंत्र नहीं चलेगा, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री hemant Soren ने भाजपा को आगाह किया है कि वह राजस्थान जैसी स्थिति झारखंड में दोहराने की कोशिश न करे। झारखंड में राजस्थान की तरह ईडी, इनकम टैक्स और सीबीआई का दौरा कर सरकार गिराने का षड्यंत्र नहीं चलेगा। उन्होंने कहा है कि झारखंड में सरकार को लेकर तरह तरह की अफवाहें फैलाई जा रही है, लेकिन कहीं ऐसा न हो कि अफवाहें विपक्ष पर सच साबित हो जाए।
झारखंड में एक सौ उनासी पुलिस पदाधिकारी और कर्मचारी संक्रमित। झारखंड में अब तक कुल एक सौ उनासी पुलिस पदाधिकारी और कर्मचारी संक्रमित पाए गए हैं। संक्रमित पुलिस वालों में उपाधीक्षक स्तर के एक पदाधिकारी, पुलिस निरीक्षक स्तर के सात, पुलिस अवर निरीक्षक के 18, सहायक अवर निरीक्षक स्तर के उनतीस, आँसू सैनी स्तर के एक, बीस हवलदार, बयासी आरक्षी और चालक, छः चतुर्वर्गीय कर्मचारी, आठ गृह रक्षक वाहिनी, सात जिसमें कि ठीक भी हो चुके हैं। अभी तक कुल एक सौ बहत्तर का इलाज चल रहा है। रिकवरी रेट में सुस्त हुई झारखंड की रफ्तार। झारखंड में संक्रमितों के स्वस्थ होने की रफ्तार धीमी पड़ती जा रही है। कुछ दिन पहले झारखंड में तेजी से संक्रमित मरीज स्वस्थ हो रहे थे। रिकवरी रेट के मामले में राज्य देश को टक्कर दे रहा था, लेकिन अब इसकी रफ्तार सुस्त हो गई है। देश का रिकवरी रेट तिरसठ दशमलव जीरो दो फीसदी है, जबकि झारखंड का रिकवरी रेट पचास दशमलव पाँच छः फीसदी है। झारखंड आने वाले चौदह दिन क्वारंटीन, मुख्यमंत्री। झारखंड सरकार ने संक्रमण के मद्देनजर नई गाइडलाइन जारी की है। शुक्रवार को जारी गाइडलाइन में कहा गया है कि किसी भी राज्य से झारखंड में प्रवेश करने वाले लोगों को चौदह दिन के लिए अनिवार्य क्वारंटीन में रहना होगा। गाइडलाइन में कहा गया है कि हवाई जहाज, रेल या सड़क मार्ग से अन्य राज्यों से झारखंड में प्रवेश करने या प्रदेश से बाहर जाने पर उन तमाम शर्तों का पालन करना होगा जो स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी किए गए हैं। आपको बता दें कि झारखंड सरकार ने कहा है कि राज्य में यदि आप आते हैं या राज्य से बाहर जाते हैं तो आपको झारखंड सरकार की website W W W dot Jharkhand travel dot N I C dot in पर इसके लिए खुद को पंजीकृत करना होगा। निजी अस्पतालों से हो रही बात, मंत्री। वित्त सह खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा है कि राज्य सरकार संक्रमितों के लिए अस्पतालों में बेड की कमी नहीं होने देगी। संक्रमण से निपटने के लिए राज्य सरकार की तैयारी मुकम्मल है। निजी अस्पतालों से भी संक्रमित मरीजों का जगह देने पर बातचीत हो रही है। लोगों को किसी तरह की परेशानी नहीं होने दी जाएगी। राज्य सरकार सभी जिलों के उपायुक्तों के साथ लगातार संक्रमण और व्यवस्था की समीक्षा कर रही है। झारखंड में विपक्ष विहीन लोकतंत्र चाहते हैं मुख्यमंत्री, बीजेपी। भारतीय जनता पार्टी के झारखंड प्रदेश अध्यक्ष ने मुख्यमंत्री hemant Soren के उस बयान पर तीखी प्रतिक्रिया दी है, जिसमें सीएम ने कहा था कि विपक्ष इस वक्त नेता प्रतिपक्ष के लिए तरस रहा है, कहीं ऐसा न हो कि विपक्ष ही न रहे। मुख्यमंत्री के इस बयान को प्रदेश भाजपा अध्यक्ष एवं राज्यसभा के सांसद दीपक प्रसाद ने कहा है कि मुख्यमंत्री को ऐसी बात नहीं करनी चाहिए, मुख्यमंत्री के मुंह से ऐसी बातें अच्छी नहीं लगती है। कोडरमा में कार से ढोई जा रही शराब के साथ दो गिरफ्तार। कोडरमा जिला के सतगावां में शनिवार को थाना प्रभारी संजय कुमार शर्मा के नेतृत्व में शराब तस्करों को पकड़ा गया, जो कि मारुति सुजुकी कार से अवैध शराब ढोकर बाहर ले जा रहे थे। थाना प्रभारी ने बताया कि गुप्त सूचना पर मिली थी कि एक मारुति सुजुकी से अवैध अंग्रेजी शराब पिहरा गांव थाना गिरिडीह से नवादा बिहार की ओर ले जाया जा रहा है।
सुदूर इलाकों में ले जाकर आइसोलेट कोच में रखे जाएँगे संक्रमित मरीज। संक्रमण के बढ़ते मामले को देखते हुए सुदूर इलाकों में आइसोलेट कोच को प्रस्थान को लेकर रेलवे ने तैयारी खींच ली है। अब रेलवे को राज्य सरकार के इशारे का इंतजार है। झारखंड के किसी भी सुदूर इलाकों में अगर आइसोलेट वार्ड की आवश्यकता होगी तो वहां आइसोलेट कोच को भेज दिए जाएँगे। झारखंड में भी संक्रमित मरीजों का प्लाज्मा थेरेपी होगा। दिल्ली, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, गुजरात आदि राज्यों के बाद अब झारखंड में भी संक्रमित मरीजों के प्लाज्मा थेरेपी से इलाज की तैयारी है। स्वास्थ्य विभाग ने रिम्स से इसे लेकर प्रस्ताव मांगा है। रिम्स सूत्रों के अनुसार प्लाज्मा थेरेपी से संक्रमित मरीजों के इलाज की तैयारी को लेकर स्वास्थ्य सचिव डॉक्टर नितिन मदन कुलकर्णी की रिम्स निदेशक डॉक्टर मंजू गाड़ी के साथ बातचीत हुई है। झारखंड में खिलाड़ियों का डाटाबेस बनेगा। झारखंड में खिलाड़ियों का डाटाबेस तैयार कर उन्हें बेहतर प्रशिक्षण देने की व्यवस्था की जाएगी, जिससे कि वे अंतर्राष्ट्रीय फलक पर देश व राज्य का नाम रोशन कर सके। रांची स्थित झारखंड मंत्रालय में शुक्रवार को मुख्यमंत्री के समक्ष स्वास्थ्य झारखंड, खुशहाल झारखंड की अवधारणा के साथ खेल नीति 2020 की प्रस्तुति दी गई है। विद्या भारती अग्रणी आठ लाख के बीच आर्सेनिक एल्ब थर्टी का वितरण किया। मन को स्वस्थ रखने का सर्वोत्तम उपाय सेवा करना है। रामायण, महाभारत या गीता हर धार्मिक ग्रंथों में सेवा को सर्वोत्तम स्थान दिया गया है। ऐसे ही राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के क्षेत्र प्रचारक रामदत्त चक्रधर ने शनिवार को विद्या विकास समिति झारखंड हीरालाल ट्रस्ट के तत्वावधान में सेवा करने वाले वॉरियर्स के सम्मान में आयोजित योद्धा सम्मान समारोह का ऑनलाइन संबोधन करते हुए कही। उन्होंने कहा कि रक्तदान, अन्नदान, श्रमदान एवं शिक्षादान में संघ के विद्या भारती एवं विविध संगठनों ने समर्पित भाव से सेवा कार्य किया। उसी का एक उदाहरण आर्सेनिक एल्ब थर्टी दवा का वितरण भी है। सरकार के निर्देशों पर रांची शहर में चला अभियान। संक्रमण से संबंधित केंद्र और राज्य सरकार के दिशा निर्देश को लेकर रांची शहर में शुक्रवार को जांच अभियान चलाया गया। शहरी क्षेत्र के सभी अंचलाधिकारी और डीएसपी की टीम के द्वारा शहर के बाजारों और दुकानों की जांच की गई। जांच के क्रम में सरकार द्वारा संक्रमण के रोकथाम के लिए जारी दिशा निर्देशों का उल्लंघन करने पर दुकानों पर कार्रवाई, प्रतिष्ठानों को दिन भर के लिए बंद करा दिया गया। कड़ी चेतावनी के साथ जिला प्रशासन द्वारा उन सभी दुकानों को नोटिस भी भेज दिया गया है। मानव हितों के प्रति संवेदनशील रहने की जरूरत, मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री hemant Soren ने रिम्स के आईसीयू आइसोलेशन वार्ड की अव्यवस्था पर स्वास्थ्य मंत्री को संज्ञान लेने का आग्रह किया है। मुख्यमंत्री ने उपायुक्त रांची को मामले की जांच करने एवं ऐसे मामलों को पुनरावृत्ति रोकने हेतु कदम उठाते हुए सूचित करने का निर्देश दिया। मुख्यमंत्री ने कहा, शासन प्रशासन को मानवीय हितों के प्रति अधिक संवेदनशील रहने की आवश्यकता है।
बाबूलाल मरांडी का अमित शाह से मिलना साधारण बात नहीं, कांग्रेस। झारखंड कांग्रेस ने कहा है कि भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के बीच हुई बातचीत को कोई साधारण मुलाकात नहीं है, बल्कि इस भेंट में कोई राजनीतिक मायने जरूर छिपे होंगे। कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता आलोक कुमार ने बताया कि संक्रमण काल में जब केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी कई सार्वजनिक कार्यक्रमों में हिस्सा लेने या लोगों से मुलाकात करने में बच रहे हैं, ऐसे में अचानक रांची से दिल्ली जाकर बाबूलाल मरांडी का अमित शाह से मिलना कोई साधारण बात नहीं हो सकती। रांची उपायुक्त ने निजी लैब को टेस्टिंग बढ़ाने को दिया निर्देश। झारखंड में संक्रमण के लगातार बढ़ रहे मामले ने रांची जिला प्रशासन को चिंतित कर दिया है। यही वजह है कि जिला के नए उपायुक्त छवि रंजन ने शनिवार को संक्रमण जांच करने वाले रांची के निजी लैब संचालकों के साथ बैठक की। उपायुक्त ने संचालकों को निर्देश दिया है कि वे अपनी टेस्टिंग क्षमता बढ़ाएं और जांच रिपोर्ट पहले जिला प्रशासन को उपलब्ध कराएं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों को व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें। आप कमेंट में अपना सुझाव दे सकते हैं। Thank you.